हेलो नमस्कार दोस्तों मैं सेलेश कुमार आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने ही चैनल माईलिशन पैथरलोजी लैब में दोस्तों आज हम आपसे बात करेंगे MlT को सब्सक्राइब करें अपने वीडियो को तो वीडियो हम सब्सक्राइब करेंगे ठीक है इसके अंदर हम ऐसे टेक्निशन्स होते हैं जो इसकी पढ़ाई करते हैं उनको ऐसे स्किल्स सिखाया जाते हैं जो की लेबोट्री टेस्ट को कंड़क्ट करके उसके डाइगनोसिस के बारे में पता करते हैं ब्लड टेस्ट और बोडी फिल्ड जो है क्लिनिकल प्ले करता है ठीक है जोस्तों चलिए हम आज क्या बात करेंगे हम स्टाफ के बारे में बात करेंगे लेब के बारे में बात करेंगे डिपार्टमेंट के बारे में वारे में बात करेंगे कोर्सिस कौन-कौन से होते हैं उसके बारे में बात करेंगे ठीक है चलिए हम होते हैं और लेब के अंदर बहुत सा मतलब प्रोसेस से होके एक बुरी लेबोटरी को तब लाब कंपली TIME होती है कस्टमर हैंडलिंग होती है पीशन को किस तरीके से हैंडल करना है किस तरीके से आप को आप बात करना है ठीक है कस्टमर के एक बैक एंड टीम होती है जो की फोन पे कस्टमर के प्रॉब्लम्स को सुनते हैं उनकी प्रॉब्लम्स के लिए जो है उस पे बात करके उसको सॉल्व जिसको हमक्त्रों आता है हमारा सेमपल क्लेक्षण समेफ्ट जो बाद में आता है तो जुआरो मै CC मार्य निगWithout करते हैं वनको ऑड़ा निलम्रों ठोड़ करते हैं थे नोडकर्ड kवी要ब्रों तो बात आता है हमारा SR Department, SR Department जिसको Sample Registration Department कहते हैं, जहां पर Sample आपके Registered होते है, Registration होता है, वहाँ पर उसमें ये देखा जाता है, कि match किया जाता है, क्रॉस match किया जाता है, आपके वाइल्स पर नाम यह बार कोड जो लगे हुए उन चीजों से, कहीं सेंपल में कोई इसूस तो नहीं है तो वह होता है ऐसा डिपार्टमेंट सेंपल रिस्टेशन डिपार्टमेंट जिसको कहते हैं उसके बाद वहां से सेंपल डिस्टिब्यूट होके अलग-अलग डिपार्टमेंट में जाता है जो जहांके टेस्ट होते हैं उस डिपार् तो रिपोर्ट करके रिपोर्टिंग करके उसका अगर किसी को हाड को भी दे नहीं हो तो प्रिंट करना होता है नहीं तो सफ्ट्रवर पप्लोड करके वह इमेल वाट्सप के जरीए रिपोर्टिंग भीजी जाती है ठीक है दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं डिपार्टम स्टेशं सायटोजी एट हम अब बात करते हैं हुमारे ग्लक इसे। पर syrup मेर्मिक वारे तर्क आ जैसें कि सी बंच प्लेडिकल क्यूं थे। चुमारे हीमेट्रीजी के अन्दर आरे च्पी Alles बंदर क्लीनिकल पैसलोजी के अंदर जितने हिवी हमारे प्लीुट्स होते हैं जैसे कि ईॉरीन हो गया यूरीन हो गया उरीन Shoot Impa इंधिं फ्लीूट्स का टेस्ट हम क्लीनिकल पैसलोजी के अंदर करते हैं बायोकिमर्स्टी जहां पर हम कामिकल के दौरा मतलब कामिकल के दौरा स्टेस्ट को कुरता है, टर्केमिकल होता है है worth हो गया और लिफिट प्रोफाइल हो गया और kiedy भी ऑगया और ऐलेक्ड लाइंतो थीच दे पाटमेन्ट okay re यह सारे टेस्स हम करते हैं.. »MICROLOGY IS THE STUDY OF THE BIOLOGY OF MICROSCOPIC ORGANISM मतलब हम यहा पर MICROSCOPIC ORGANISM के बारे पढ़ते हैं मतलब BACTERIA हो गया, BACTERIA हो गया, FUNJAY हो गया, PROTESE-SO गया इसमें जो टेस्ट आते हैं Blood, EURENE, PUS, SPUTEM, CSF, SWAP CULTURE और वी वह से रेस्ट के अंदर आते हैं Microbiology department के अंतर अब हम बात करते हैं Immunology के एपारे मी इम्मुनोलोजी जहां पर हम ऐसे डिसॉर्डर के बारे में बढ़ते हैं जो कि Immun system द्वारा होते हैं और हर्मनल टेस्ट हो गये के बार ने बात्बास कर deve iletin कर डाने लिए को लिए । राव जेए हिस्टो चे वा डेते हैं से माईक्रोज छॉक्ड के दिनस ने मश्कामीदodra वास त्जूस के शुस ओकफा के स्यूर करते हैं कि इसके अंदर किया है कोई कि मैलेगनेंसी तो नहीं है इस चीज के बारे में हम हिस्टोपेस्ट लोजी के बारे में जो है साइटोलोजी में में जफसे एफनसी टेस्ट करते हैं तो cytology is the exam of a single cell type as often found in fluid specimen, it is mainly used to diagnose or screen for cancer, it is also used to screen for fetal abnormalities for pap smear to diagnose infectious organism जैसे कि FNAC करते है, FNAC में कोई malignancy की cell तो नहीं है, उसके बार में हम FNAC में बढ़ते हैं, तो cytology का जो main way कि हम pap smear करते हैं, cytology test में FNAC करते हैं, ठीक है, उसकी screening इसे भी हम microscope के अंदर देखते हैं, ठीक है, अब बात कर लेते हैं, blood bank के बार में, blood bank is a center where blood gathers as a result of blood donation, is stored and preserved for letter use in blood transfusion, blood bank के अंदर blood donation होता है, जिसको हम preserve करके रख लेते हैं, बाद में अगर जैसे किसी को blood transfusion करना होता है, तो उसके रिए use करते हैं, ठीक है, तो blood bank का यह uses होता है, ठीक है, तो अब हम बात करते हैं, सबसे important topic यह है, how to become a good medical lab technician, medical lab technician कैसे बन सकते हैं, अच्छे medical lab technician, तो अगर कोई patient आ रहा है, उससे बात करने का तरीका, आप patient को satisfy कर सको, ठीक है, patient आ रहा है, patient को आपने confidence में लिया, उनसे बात करने से patient को यह नहीं लगना चाहिए, कि यह बंदा भी इस field में नहीं है, उनको patient के हर question का आपको answer देना हो भी satisfy करना patient को, ठीक है, pleasant personality होनी चाहिए, knowledge of every field, जितनी भी fields हमने पीछे बताए ना, उन सारे fields के बारे में knowledge आपको होनी चाहिए, ताकि आप patient को समझा सको, अगर patient कोई भी आपसे question करता है, रिलक्स नेचर होना चाहिए, nature जो है आपको बिलकुर relax होना चाहिए, aggressive नहीं होना चाहिए, alertness होना चाहिए, कि आपको किस time पे क्या करना है, किस time पे कौन सा step लेना है, यह आपको पता होना चाहिए, ability to follow instructions and make necessary correction, जो instructions आपको मिले हैं, उसको follow करना आना चाहिए, और कोई ऐ ऐसा necessary correction, जो कि आपको लगता है कि हाँ, यह सही है, उसको करने में आप सक्षम होने चाहिए, commitment, एक commitment एक ऐसी चीज़ा चाहिए, कि अगर आपने किसी को commitment कर दिया, कि आपकी report हम suppose करोगे, आपने बोल दिया कि दो बज़े हम आपको report दे दे देंगे, तो दो बज़े तक यह report complete होने चाहिए, इसकी responsibility आपको होने चाहिए, क्योंकि आपने commitment किया है, ठीक है, punctuality, punctuality सिर्फ medical line में ही नहीं, lab line में ही नहीं, हर जगे, हर जगे punctuality तो बहुत ही important होता है, अब हम बात करता है, confidential के ओपर, confidential का यह मतलब होता है कि कि किसी भी patient की report, सिवाए उस patient के और किसी को पता नहीं लगनी चीए, ठीक है, तो यह बहुत ही important topic होता है, confidential का, ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि courses कौन-कौन से होते है, MLT के अंदर, ठीक है, तो सबसे पहले हाता है, CMLT, CMLT का मतलब होता है, Certification in Medical Lab Technology, DMLT Diploma in Medical Laboratory Technology, BMLT Bachelor of Medical Lab Technology, MLT का मतलब है, Master in Medical Lab Technology, PhD, Doctor of Philosophy, ठीक है अब हम एक-एक करके इन सब चीजों के बारे में पढ़ लेते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले, CMLT, Certification in Medical Lab Technology के बारे में हम पढ़ लेते हैं, It's a certification program that trains students to become medical laboratory technicians, यह एक certificate program होता है, जिसमें की student को, student medical laboratory technicians बनते हैं, also known as clinical laboratory technicians or medical laboratory assistants, के लिए हम इसमें यह job इनको मिल सकता है, ठीक है, जो course होता है, जो course होता है, वो certificate level का होता है, full form certificate course in medical lab technology होता है, six month और one year का होता है, eligibility जो होती है, 10 plus 2 होती है, job position का होता है, medical laboratory technician और assistant laboratory technician की post इनको जा जाती है, ठीक है, उसके बाद आता है, DMLT, Diploma in medical laboratory technology, ठीक है, course level जो है, diploma होता है, full form इसका diploma in medical laboratory technology होता है, duration three year होता है, और two year होता है, ठीक है, eligibility 10th और 10th plus 2 होता है, job profile क्यों होता है, medical laboratory technician होता है, clinical laboratory technician होता है, labotomist हो गया, biochemist हो गया, medical labotomist हो गया है, और भी बहुत से profiles होता है, जहां इनकी job लग जाती है, ठीक है, अब हम बात करते है, BMLT, bachelor of medical laboratory technology, medical, BSC, MLT, इसको हम कहते है, ठीक है, full form इसका bachelor of science in medical laboratory technology होता है, graduate level का यह course होता है, course duration 3 years होता है, और eligibility 50% in 10 plus 2 from any recognized educational world, ठीक है, job position क्या होता है, वहीं lab technician बन सकते हैं आप, और फ्लाबोटोमist, biochemist और जो है, clinical laboratory technician, ठीक है, यह चीज़े, आप इसमें bachelor के बात कर सकते है, MLT के बारे में, master in medical laboratory technology, देखे, जैसे कि BSC MLT था, उसी तरीके से BSC microbiome कर सकते है, BSC biochemistry भी कर सकते है, BSC, आप particular subject से करते हैं, उस subject में आपकी specialization हो जाती है, BSC MLT का मतलब आप MLT line को ही आगे लिखके जा रहा है, ठीक है, उसी तरीके से MSC, जो MLT हो गया, मतलब MSC MLT, तो MSC MLT में भी आप particular subject से specialization ले सकते हैं, ठीक है, तो अभी हम MLT के बारे में पढ़ लेते हैं, लेकिन अगर MSC आपको particular subject से करना है, तो उसमें भी आप कर सकते हैं, ठीक है, course lab जो होता है, course level जो होता है, post graduate होता है, duration of course, two years का course होता है, जो examination type होता है, semester wise exam होता है, इसके eligibility, bachelor degree होना चा जो होता है, MSC in microbiology करना है, तो आपको BSC MLT होना चाहिए, या तो BSC microbiology से होना चाहिए, ठीक है, जो position का होता है, laboratory manager होता है, laboratory consultant हो जाता है, lab technician और pathology supervisor, और इसके बाद आप industries में भी जा सकते हैं, जो MSC micro, जैसे आपने किया, MSC micro के आप industries के अंदर भी जा सकते हैं, ठीक है, उस इसके बार हम पर लेटा है, course level, doctorate level होता है, eligibility क्या होता है, master degree होना चाहिए, MLT में, ठीक है, और related field में होना चाहिए, और कुछ board के exam होता है, जैसे get हो गया, UGC net हो गया, CSIR net हो गया, और JRF हो गया, ये आपको qualified होना चाहिए, ठीक है, duration of course कितना होता है, 3-5 साल का, इसका course का duration होता है, इसके बार है, इसके बार है, इसको को कुलेट करें, PhD holders in medical laboratory technology have several career opportunities in the healthcare industry, they can work as research scientists, laboratory managers, medical technologists, clinical laboratory directors and professors, they can also work in pharmaceutical industries and government organizations like the national institute of health and the center of disease control and prevention, CDC may be आप work कर सकते हैं, चलिए ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ, आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ठीक है, हमने इस वीडियो में बहुत ही basic चीज़ों के बारे में बात किये, ठीक है दोस्तों, नमस्का